दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग delhi deled entrance exam के लिए सोशल साइंस के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पार्लियामेंट, भारतीय संसद से रिलेटेड 50 क्वेश्चंस करने वाले हैं। और ये मैं आपको जो है लूसेंट की ऑब्जेक्टिव जीके बुक से करवा रहा हूँ, तो आप लोग चेक कर लीजिएगा किस टाइप के क्वेश्चंस इस बुक में दे रखा है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों भारत की संघीय व्यवस्थापिका को संसद के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद के कितने सदन हैं? दोस्तों भारतीय संसद के दो सदन हैं, एक है अपर हाउस जिसे राज्यसभा के नाम से जाना जाता है, एक है लोअर हाउस जिसे लोकसभा के नाम से भी जाना जाता है। लोकसभा को दोस्तों द हाउस ऑफ पीपल भी कहा जाता है, ठीक ना। अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय संसद के कितने अंग हैं, अगर अंग पूछा जाए, पार्ट पूछा जाए तो तीन है, लोकसभा, राज्यसभा और भारत का राष्ट्रपति, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? लोकसभा को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है। संसद का लोकप्रिय सदन जो है यह है लोकसभा। संसद का स्थायी सदन कौन सा है? संसद का जो स्थायी सदन है यह है दोस्तों Rajya Sabha, upper house. Next question, Bharat के संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल 79 के अनुसार निम्नलिखित में से किसे भारत की संसद के एक भाग के रूप में वर्णित किया गया है? तो आप सभी जानते हैं तीन अंग है संसद के, एक है लोकसभा, दूसरा है राज्यसभा और तीसरा है भारत का राष्ट्रपति। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? मतलब एक ऐसा प्रावधान है जो भारत के संस-, संसद के जो सदस्य हैं, मतलब सांसद है, उनका विशेषाधिकार का वर्णन करता है। तो ये आर्टिकल जो है दोस्तों 105, आर्टिकल 105। निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है, मतलब भाग नहीं है संसद का? उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद में शामिल है। दोस्तों भारतीय संसद में राष्ट्रपति, राज्यसभा तथा लोकसभा शामिल है। भारतीय संसद के कितने अंग हैं? भारतीय संसद के तीन अंग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, किस आर्टिकल में कहा गया है कि संघ मतलब भारत के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी? ये आर्टिकल 79 में कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कौन सा जो स्टेटमेंट है, ऑप्शन है जो गलत है, ये आपको बताना है। देखिए दोस्तों, लोकसभा को संसद का प्रथम सदन कहा जाता है, बिल्कुल सही है। अब कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि सर अभी तो आप बता रहे थे कि लोकसभा संसद का लोअर हाउस होता है। तो देखिए, निम्न सदन और उच्च सदन, प्रथम सदन और द्वितीय सदन में अंतर है। लोकसभा को इंग्लिश में लोअर हाउस कहा जाता है, अब इसका मतलब यह है कि निम्न सदन, हिंदी में निम्न सदन कहा जाता है, ठीक ना, और राज्यसभा को लोकसभा का अपर हाउस कहा जाता है, इसका मतलब उच्च सदन। वैसे राज्यसभा को द्वितीय सदन कहते हैं, ठीक है, ये पता होना चाहिए। और लोकसभा संसद का प्रथम सदन कहा जाता है। तो ये दोनों सही है, ऑप्शन सी गलत है, क्योंकि राज्यसभा जो है एक स्थायी सदन है, ठीक ना, भारतीय संसद का। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? जो सही है ये आपको बताना है। देखिए, लोकसभा भारतीय जनता की प्रतिनिधि सभा है, इसलिए इसको द हाउस ऑफ पीपल भी कहा जाता है, सही है। राज्यसभा संसद का उच्च सदन है, बिल्कुल सही है, जिसे अपर हाउस कहते हैं, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज, राज्यसभा राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन क्रमशः कौन सा है? निम्न सदन दोस्तों किसको कहा जाता है? तो लोअर हाउस लोकसभा को और राज्यसभा को अपर हाउस कहा जाता है, ऑप्शन बी। संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? दोस्तों संसद को कौन भंग कर सकता है? तो यह है दोस्तों राष्ट्रपति, ठीक ना, प्रधानमंत्री के सलाह पर, या फिर कह सकते हैं मंत्री परिषद के सलाह पर। भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है, किसमें प्रतिबंधित है? तो भारतीय संसद की जो संप्रभुता है ये न्यायिक समीक्षा से प्रतिबंधित है। अब इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर संसद, आपको पता है, देश के लिए कानून बनाती है, तो संसद कोई संविधान के खिलाफ कानून नहीं बना सकती है। इसकी जांच के लिए जो है ना भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था किया गया है, जो कि अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो न्यायिक पुनरावलोकन एक शक्ति है जो कि भारतीय संसद के द्वारा भारत की न्यायपालिका को प्रदान किया गया है। तो जिस इसी के थ्रू जो है ना न्यायपालिका चेक करती है, इसकी समीक्षा करता है कोई भी कानून अगर बनाता है भारत भारतीय संसद तो, और अगर वो खिलाफ है तो फिर उसको फिर से उस पर पुनर्विचार के लिए भेज देता है या फिर रद्द भी कर सकता है भारत की न्यायपालिका, जिसे न्यायिक पुनरावलोकन भी कहते हैं, और इसे इंग्लिश में जुडिशियल रिव्यू कहा जाता है। संसद के कितने सत्र होते हैं? दोस्तों संसद के जो है ना कुल तीन सत्र होते हैं। संसद के कुल तीन सत्र होते हैं, एक शीतकालीन होता है, दूसरा होता है मानसून, तीसरा होता है बजट सत्र। उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। संसद के दो क्षेत्रों के बीच, या कह सकते हो दो सत्र सत्र के बीच कि अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? तो इसका सही आंसर होगा छह महीने का, अधिकतम छह महीने का अंतराल दिया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के संबंध में होती है। तो ये जो संयुक्त बैठक होती है ना, इससे भी कई सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए संयुक्त बैठक जो है ये साधारण विधेयक के संबंध में होता है। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है दोस्तों कि संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? अगर ये पूछा जाए तो आपको बताना है भारत के राष्ट्रपति। क्वेश्चन ये बनता है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है, अगर ये आपसे पूछा जाए तब आपको बताना है भारत का राष्ट्रपति। और यहीं पर अगर ये पूछा जाए कि भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन कह सकते हो संयुक्त अधिवेशन या संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये लोकसभा अध्यक्ष करता है, पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्या पूछा गया है? संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है। देखिए ध्यान दीजिएगा यहां पर क्यों होता है, ये सारे स्टेटमेंट आप पढ़िए और नीचे जो दिया गया कूटों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। रीड करते हैं हम इसको। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, संविधान में संशोधन से संबंधित विधेयक को पारित करने के लिए, एक ऐसे विधेयक पर, मतलब ऐसे बिल पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए, पास करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो। ओनली स्टेटमेंट फोर, ऑप्शन डी सही है, बाकी सभी रॉन्ग है, ठीक है। इसी संबंध में बुलाया जाता है संसद का संयुक्त अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? आ गया ना, राष्ट्रपति बुलाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और देखिए ये पूछा भी गया है अदर एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? तो आपको पता चल गया लोकसभा एवं राज्यसभा में मतभेद होने पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। संसद के दोनों सदनों के साथ साथ बैठने पर निम्नलिखित क्या होता है? तो आपको पता ही है दोस्तों किस लिए बैठक बुलाया जाता है। एक बिल जिस पर दोनों सदन सहमत ना हो उस पर विचार करना और पास करने के लिए। यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच गतिरोध आता है तो उसका समाधान कौन करेगा? तो इसका समाधान जो है संसद का संयुक्त सत्र करेगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 क्या पूछा गया है इसमें? स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो अभी तक कुल दोस्तों तीन बार बुलाई गई है। क्या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति कभी संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा कभी नहीं। अधिवेशन केवल, अधिवेशन की अध्यक्षता केवल लोकसभा अध्यक्ष ही कर सकता है। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? आ गया ना, लोकसभा अध्यक्ष करता है। संसद के संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करता है? तो संसद के जो संयुक्त बैठक जो बुलाया जाता है उसको जो संबोधित करते हैं ये कौन करते हैं दोस्तों? राष्ट्रपति करते हैं, जो बुलाता है बैठक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठकें किस लिए आयोजित की जाती हैं? तो रीजन आपको पता चल ही गया दोस्तों, ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। क्या रीजन है? तो इसका रीजन यही है, उस उस बिल पर विचार करने तथा उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद है, ठीक ना। संसद के संयुक्त अधिवेशन में विधेयक बिल पारित होता है, मतलब किस बहुमत के आधार पर पारित होता है? तो संयुक्त अधिवेशन में जो बिल पारित किया जाता है उसका बहुमत का जो आधार होता है, देखिए दोनों सदनों के कुल उपस्थित तथा म, तथा मतदाता सदस्यों के समान बहुमत द्वारा, ठीक ना, मतलब कह सकते हो साधारण बहुमत।
आई होप आप लोग समझ गए होंगे। संविधान संशोधन प्रस्ताव, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का ये जो प्रस्ताव है के संबंध में दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति में क्या होता है, देखते हैं आगे कौन सा स्टेटमेंट सही होगा। इसका सही आंसर होगा प्रस्ताव गिर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय कौन सा होता है? तो जो प्रथम विषय होता है दोस्तों ये होता है प्रश्न काल। याद कर लीजिएगा, प्रश्न काल को इंग्लिश में वही क्वेश्चन आवर कहा जाता है और शून्य काल को जो है इंग्लिश में जीरो आवर कहा जाता है। तो प्रश्न काल पहले होता है, उसके बाद का समय जो है शून्य काल का होता है। कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन है, मतलब भारत ने दिया है इसे, तो ये है दोस्तों शून्य काल, जीरो आवर, भारत की देन है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के किसी सदस्य की सदस्यता कब समाप्त समझी जाती है यदि वह बिना सदन को इन्फॉर्म किए अनुपस्थित रहता है, कितने दिनों तक? अगर वो अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता समाप्त कर दी जाती है किसी सांसद की। तो इसका सही आंसर होगा 60 दिन, 2 महीने तक बिना इन्फॉर्म किए अगर अनुपस्थित रहता है तो। एक वर्ष मतलब अनुपस्थित का मतलब यह है कि वो एब्सेंट रहता है। एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? दोस्तों एक वर्ष में संसद की जो है ना बैठक होना कितनी बार आवश्यक है? इसका सही आंसर होगा 2 बार कम से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद की संरचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ठीक है ना, संसद की संरचना के संबंध में जो सही नहीं है ये आपको बताना है। पढ़ते हैं हम। राज्यसभा में राज्यों के प्रतिनिधियों का निर्वाचन सीधे जनता द्वारा किया जाता है, ये सही नहीं है, आप लोग खुद देख सकते हैं, क्योंकि राज्यसभा के सदस्यों का जो निर्वाचन है ना ये उस राज्य के उस राज्य के जो है विधानसभा के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं, ठीक है ना, ना कि जनता द्वारा। जनता द्वारा लोकसभा के सदस्य निर्वाचित होते हैं। बाकी स्टेटमेंट देख लीजिए। लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्रों से प्रतिनिधियों का चुनाव प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया जाता है, ये तो होता ही है जो सांसद होते हैं। राज्यसभा में 12 नामित सदस्य होते हैं राष्ट्रपति के द्वारा एंग्लो इंडियन के, और लोकसभा में 2 होते हैं, याद कर लीजिएगा। लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थान आरक्षित है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित बिल में से किसका एक भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग-अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है? कौन सा बिल? तो इस बिल का नाम है दोस्तों संविधान संशोधन विधेयक, ठीक है ना, संविधान संशोधन विधेयक इंपॉर्टेंट है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल। सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसदों के जो वेतन का निर्णय है दोस्तों ये करता है संसद, पार्लियामेंट, भारत का संसद, मतलब खुद ही लोग डिसाइड करते हैं कितना होगा, क्योंकि संसद में तो दोस्तों वही बैठे होते हैं, सांसद बैठे होते हैं और अपना मतलब वेतन खुद डिसाइड करते हैं वो लोग। सोचिए, निम्नलिखित विधेयकों में से किसका एक भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष, सॉरी ये तो हो ही चुका है, संविधान संशोधन विधेयक, ठीक ना। संसद के कुल सदस्यों का कितना भाग वैधानिक चैम्बर की मीटिंग बुलाने के लिए आवश्यक कोरम है? मतलब कि कोई वैधानिक वैधानिक कोई कार्य हो रहा हो तो उसके लिए कितना होना आवश्यक है संसद के कुल सदस्यों का उपस्थिति? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा एक बटे में दस। जैसे मान लीजिए सौ सदस्य हैं तो उसका दस परसेंट होना जरूरी है, सौ में से दस। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संसदीय प्रणाली वाली सरकार को दोस्तों संघीय सरकार के नाम से भी जाना जाता है। भारत की संसद के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? ठीक ना, भारत की संसद के बारे में ये पूछा गया है। देखते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से संसद बनती है, ये तो सही है। लोकसभा में मनोनीत सदस्य नहीं होते हैं, जो सही नहीं है ये आपको बताना है, तो ये सही नहीं है क्योंकि दो सदस्य मनोनीत होते हैं। बाकी स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता है, सही है। राज्यसभा के कुछ सदस्य राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्देशित होते हैं, ये भी सही है। जो गलत है ये हमें बताना था। ऑप्शन बी, संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम निरंकुश संसद का गठन कब हुआ? तो ये हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। देखिए, निरंकुश संसद का मतलब है दोस्तों जब कोई भी राजनीतिक दल हाउस ऑफ पीपल, मतलब कह सकते हो कि लोकसभा में कोई भी राजनीतिक दल जो है जब बहुमत हासिल नहीं कर पाता तो ऐसे में निरंकुश संसद का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रही? सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में भारत के पार्लियामेंट का उद्घाटन हुआ था। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान कौन करता है? मतलब इसको विघटित कौन करता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के किन सदस्यों को गैर सरकारी सदस्य कहा जाता है? तो किन सदस्यों को कहा जाता है दोस्तों? ये मंत्री के अलावे अन्य प्रत्येक सांसद को। मतलब जैसे आप सभी जानते हैं जिनका ज्यादा पावर होता है तो जो प्रधानमंत्री होते हैं दोस्तों वो प्रस्ताव भेजते हैं राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति जो है किसी को शिक्षा मंत्री, किसी को स्वास्थ्य मंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री, प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। ये सभी नियुक्त होते हैं, प्रधानमंत्री भी, लेकिन कुछ को मंत्री नहीं नियुक्त किया जाता है, तो इनको क्या कहते हैं देख लीजिए, गैर सरकारी सदस्य कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संसद मुख्यतः किस मॉडल पर आधारित है? तो ये आधारित है दोस्तों ब्रिटिश पार्लियामेंट के मॉडल पर आधारित है। किसी संसद सदस्य की अयोग्यता के संदर्भ में कौन निर्णय करता है? मतलब किसी सांसद को अयोग्य अगर घोषित करना है तो ये कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष नहीं, राष्ट्रपति, याद कर लीजिएगा। संसद शब्द डैश को संदर्भित करता है। संसद जो शब्द है ना, ये राष्ट्रीय विधायिका या फिर कह सकते हो संघीय विधायिका को संदर्भित करता है। भारतीय संसदीय समूह की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारतीय संसदीय समूह की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। सो, अगर आप और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम।